तो पिछले Part में हमने देखा था कि मुयान के जाने के बाद याओ सभी को समझदारी से काम लेने को कहती है। फिर वो सब फैसला करते हैं कि वो पूरी सिटी को रीबिल्ड करेंगे। दूसरी तरफ ईस्टर्न साइड पर बनी इस वेस्टलैंड नाम की सिटी में हम मुयान को देखते हैं। अब साल बीत चुका था और मुयान यहाँ एक आर्मी बनाने की तैयारी में थे। वैसे इस Part की स्टार्टिंग पिछले Part के आगे से ही होती है। उस लड़की के जाने के बाद मुयान से ही बातें करने लगता है। वो कह रहा था कि करीबन एक साल बीत चुका है, उसने ज्यादातर अपनी सारी एनर्जी रिकवर कर ली है, मगर वो होली एम्पायर का बिग पाम कुछ ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग था, इसकी वजह से उसे एक चोट भी आई थी जो कि अभी तक ठीक नहीं हुई। ये चोट मुयान को नाइन्थ लेवल ऑफ Soul अल्टार में जाने से रोक रही थी। इसके बाद वो किंगडम ऑफ वेस्टलैंड की तरफ देखता है और सोचता है कि मुझे जल्द से जल्द कुछ करना होगा। जितने जल्दी मैं ये वेस्टलैंड को अपने हाथ में करूंगा उतने जल्दी मैं जाकर यून फैमिली को खत्म कर सकता हूँ। अब इसके बाद रात हो चुकी थी और मुयान अभी अपने कल्टीवेशन में बिजी था। तभी सामने वो पैलेस हिलने लगता है। इसके बाद मुयान खड़ा होता है और उस जगह को देखने लगता है। वो समझ चुका था कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। अब तभी वहाँ पर वो पिछले Part वाले लड़का दौड़ते हुए आता है। उसका नाम हमें हुआन जिंग पता चलता है। अब वो वहाँ आकर मुयान से कहता है कि फादर पे अटैक हुआ है। अब मुयान उससे पूछता है कि अभी करेंटली तुम्हारे भाई कहाँ हैं, जिस पर जिंग उसे बताता है कि उन सब का कोई पता नहीं है, ना जाने अभी वो क्या कर रहे हैं। तो अब मुयान जिंग से कहता है कि लोगों को इकट्ठा करो और जाकर किंग हुआन मिंग मतलब अपने फादर को प्रोटेक्ट करो। अब जिंग थोड़ा कंफ्यूज लग रहा था तो मुयान उसे बताता है कि रेस्क्यू के बाद तुम इस वेस्टलैंड के किंग बन जाओगे। तो अब मुयान की बात मानकर जिंग वहाँ से चला जाता है। इसके बाद अब सीन चेंज होता है और हम जिंग के फादर मतलब कि वेस्टलैंड के किंग को देखते हैं जो कि अपने किंगडम हॉल में बैठे हुए थे। साथ उन्होंने गेट लॉक कर लिया था जिससे कि कोई उन पर अटैक ना कर पाए। दूसरी तरफ बाहर लड़ाई चल रही थी। दरअसल उन्हीं एक आदमी ने उन्हें धोखा देकर अपने लोगों को इकट्ठा कर लिया था और अब वो किंग को मारकर उनकी पोजीशन पाना चाहता था। तो अब किंग खुद से ही कहते हैं कि इतने सारे बेटे होने का क्या फायदा जबकि मुझे बचाने तक नहीं आ रहा, लेकिन कोई बात नहीं, मैं भी देखता हूँ कि आखिर कौन मुझे मारता है। कुछ भी हो जाए पर मैं इतने आसानी से मौत तो नहीं मरने वाला। अब तभी वहाँ पर मुयान आ जाता है जिसे एकदम से देखकर किंग डर जाते हैं और मुयान से पूछते हैं कि आखिर तुम यहाँ कहाँ से आए, जिस पर मुयान उनसे कहता है कि मेरे लिए ऐसे छोटे मोटे काम करना कोई बड़ी बात नहीं है। अब किंग ने भी मुयान को पहचान लिया था। वो कहते हैं कि तुम तो मेरे बेटे हुआन जिंग के सेट की गार्डियन हो ना, जिस पर मुयान उनसे कहता है कि हाँ मैं वही हूँ, लेकिन अभी हमें ये सब छोड़कर आपकी बीमारी पर ध्यान देना चाहिए। अब मुयान उनको अपने पास बुलाता है। उसके बाद वो अपनी अंगूठी को टच कर कर उनसे एक ग्रीन कलर गोली निकालता है और इसके बाद वो किंग को वो पिल खाने को दे देता है। दरअसल ये पिल एक इलेक्सर की तरह काम करती है। अब किंग उसे देखकर मुयान से पूछते हैं कि आखिर मैं तुम पर भरोसा क्यों करूं, तो मुयान उनसे कहता है कि अगर आप अपने बेटे पर भरोसा करते हो तो आपको मुझ पर भी भरोसा करना होगा और वैसे भी मुझ पर भरोसा करने के अलावा आपके पास और कोई चारा भी नहीं है। लेकिन अब जिंग उस पिल को किंग को दे देते हैं और अब वो किंग उस पिल को लेने लगते हैं। तो मुयान उन्हें रोक देता है और कहता है कि ये फ्री नहीं है, इसके बदले आपको दो प्रॉमिस देने होंगे। अब उनके पूछने पर मुयान वो दोनों प्रॉमिस बताता है। वो कहता है कि पहला तो ये कि आप आपके बेटे हुआन जिंग को इस जगह का अगला किंग बनाओगे और दूसरा प्रॉमिस कि आप मुझे ताई हुआंग में जाने की परमिशन दोगे।
अब मुयान इतना कॉन्फिडेंस में बोल रहा था कि उसे देखकर किंग उस कॉन्फिडेंस का राज पूछते हैं, जिस पर मुयान उनको बताता है कि आप इस पिल को खाकर देखिए, आप खुद ही इस चीज का राज समझ जाएंगे कि आखिर मेरे पास इतना कॉन्फिडेंस आता कहाँ से है। इसके बाद किंग वो पिल खा लेते हैं जिससे उनकी सारी एनर्जी रिकवर हो, साथ ही अब उनकी बीमारी भी ठीक हो चुकी थी। अब वो सीधे निकल पड़ते हैं उस आदमी को मारने जिसने उन पर हमला किया था। तो इसके बाद हम गेट के बाहर आकर सीन देखते हैं जहाँ पर वो आदमी हमला करने वाले के आदमी किंग के सोल्जर्स से लड़ाई कर रहे थे। अब वैसे तो ये फाइट बराबरी की थी, लेकिन अब उस आदमी के यहाँ एंटर होने के कारण किंग के सोल्जर्स उसे हारने लगते हैं क्योंकि वो आदमी थोड़ा ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग था। मगर तभी सामने से वो गेट ओपन होता है और वहाँ से मुयान और किंग आते हुए दिखते हैं। अब उन्हें देखते ही उस अटैक करने वाले के दो आदमी किंग पर भी अटैक कर देते हैं, लेकिन किंग बड़ी आसानी से उन दोनों आदमियों को दूर फेंक देते हैं। अब ये देखकर वो अटैक करने वाला आदमी सोचने लगता है और कहने लगता है कि आखिर किंग के पास इतनी पावर आई कहाँ से, और अगर हमेशा से इनके पास इतनी पावर थी तो आज तक मुझे पता क्यों नहीं चला। इसके बाद अब उन दोनों में लड़ाई चालू हो जाती है। ये लड़ाई बहुत ही खतरनाक चल रही थी और दोनों ही हार मानने को तैयार नहीं थे। अब लड़ते लड़ते सुबह हो जाती है, साथ ही वो आदमी भी बुरी तरीके से पिटकर गिर चुका था। इसका मतलब इस लड़ाई में किंग की जीत हो चुकी थी। अब इसके बाद हम देखते हैं कि उस आदमी को जिसने किंग को धोखा दिया था उसे सजा देने की बारी आती है। अब किंग उसे सभी सिटीजन्स के सामने सजा देते हैं और ये सजा मौत की सजा थी। साथ ही वो कहते हैं कि इसने बहुत बड़ा क्राइम किया है, इसने सिर्फ थ्रोन की लालच में हमें धोखा दिया है। अब इसके बाद उस आदमी को मार जाता है और उसके फैमिली मेंबर को ऐसी कोई खास सजा तो नहीं दी जाती, बस अब उन्हें नॉर्मल पीपल्स की तरह अपनी लाइफ बितानी होगी और जैसे सब इंसान कमाते खाते हैं वैसे ही उन्हें भी जीना होगा। अब इसके बाद सीन आता है हॉल की तरफ जहाँ पर किंग मुयान की बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे थे। साथ ही जिंग भी वहीं खड़ा हुआ था। अब किंग जिंग से कहते हैं कि मिस्टर मुयान सही में कमाल के हैं। इसके बाद वो मुयान से रिक्वेस्ट करते हैं कि क्या वो उनके साथ कुछ टाइम और रुकेगा। वो कहते हैं कि इसमें उनकी कोई चाल नहीं है, वो तो बस ऐसे ही मुयान की मदद से खुश होकर उसके लिए कुछ करना चाहते हैं। इसके बाद अब वो मुयान से पूछते हैं कि क्या वो यहाँ का मास्टर बनेगा। वैसे ये बहुत बड़ी पोस्ट होती है, पर अब इसमें मुयान उनसे माफी मांगता है और उन्हें सॉरी कहता है। पर अब इसी के साथ ये Part पे खत्म हो जाता है। तो अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.